नमस्कार में ओप्रिया आज है 15 जून खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर बिहार में COVID-19 के मिले 400 से कम मामले टीका करन के मामले में बिहार का यह जुला बना अवल सुशान सिंग राजपूत की पहली बर्सी पर परिजनों ने प्रधान मंत्री मोदी से लगाई गुहार बिहार बोड ने जारी किया बारहवी स्कूरूटनी का रिजल्ट लोचपा के टूट पर पशूपती पारस ने दिया बयान अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों की और विस्तार से बिहार में COVID-19 के मिले 400 से कम मामले स्वास्ति पुभा की तरफ से मिले जानकारी के नुसार बिहार में बीते दिन के पिश्य 24 घंटे में कुल मिलाकर 324 मामलों की पुष्टी हुई है जिसकी बाद बिहार में आक्टिव मरीजों की संख्या 471 पर पहुँच गई है जहानबाद में 2, कटिहार में 5, खगडिया में 7, केशनगन में 8, लखी सराय में 4, मधेपुरा में 13, मधुभानी में 6, मुंगेर में 3, मुझफरपुर में 52, नालंदा में 6, नवादा में 5, पटना में 27, पुढ़निया में 11, रोहतास में 9, सहरसा में 1, समस्तिपुर में 7, सारन में 30, शेखपुरा में 11, सीता मड़ी में 3, सिवान में 17, सुपॉल में 7, वैशाली में 18, मामलों की पुष्टी हुई है, मही बीते दिन के 25 गंटे में कुल मिलाकर 1,6,225 संपल की जाच की गई, इसके साथ ही 851 मरीज ठीक होकर घर वापस लोटे हैं बिहार बोड ने जारी किया 12 स्कूरूटनी का रिजल्ट, बिहार बोड ने फरवरी में आयोजित करवाई गई बोड परिक्षा के स्कूरूटनी के परणाम को जारी कर दिया है, जिसकी तहट चात्र बिहार बोड की आधिकारिक वेबसाइट बिहारबोड.online.com पर जाकर चेक कर सकते हैं, बिहार स्कूल इग्जाम इनिशिट बोड ने 1 अपरेल को 12 वी क्लास और इंटरमीडियेट की फाइनल परिक्षा के आंसर बुक की स्कूरूटनी के लिए रिजिस्ट्रेशन शुरू किया था, आपको बता दे कि जिस चात्र ने अपने BACB के 12 वी के परण तो ड्राइविंग लाइसेंस कर दिया जाएगा निलम में ट्राफिक रूल्स तोड़ना वहन चालकों को महगा पर सकता है, सुरक्षा के नियमों का उलंगहन करने पर परिवान भभाग और ज्यादा सकती दिखा रहा है, नियमों की अंदेखी कर गाड़ी चुलाने वाले तो ड्राइविंग लाइसेंस निलम्बित करने की कारवाई बहार में शुरू कर दी गई है, जिसके तहती तीन महिने में ही अब तक दो सौ पंधर चौलकों के लाइसेंस निलम्बित करने की अनुसंशा की जा चुकी है, पहले गाड़ियों की जाच में केवल काखजात की परताल होती रही है, इसमें हेलमेट सहित गाडियों से सम्मनित सभी कागजात होते हैं, लेकिन अब परिवान विभाग ने जो आज के दौरान ये भी देखना शुरू कर दिया है, कि चौलक सरक सुरक्षा नियमों का पालन कर रहा है, या नहीं इतना ही नहीं रूटीन जो आ परती आमंतरित किया है, इन पदों के लिए और 9 आवेदन 11 जून 2011 से शुरू हो चुकी है, जो कि 4 जुलाई 2021 तक जारी रहेगी, MDL भरती 2021 के तहत, AC सहित ट्रेट के लिए कुल मिलाकर 1388 रखतियां उपलब्द है, इन में रेफरिजुरेटर, मेकानिक, कंप्रेसर, अटें होना चोई है, इस चुको मिदवार आधिकारिक वेबसाइट, MAZA-GONDOCK.IN पर जाकर, 9 आवेदन कर सकते हैं, बिहार में अब हर शेहरी निकाये में बनाये जाएगा बुढकों का कारियाल है, बिहार में अब शेहरी निकायों में बुढकों के कारियाले को बनानी की तयारी हो कारेकाल संचालित होने से बुढकों की तरफ से चल रही योजनाओं को आसानी से मॉनिटरिंग की जा सकेगी इसके साथ ही आम लोग भी अब अपनी शिकायत आसानी से दर्च करवा सकते हैं इसके साथ ही नगर विकास आवास वभाग के अलावा नगर निकायों को भी सरकार की तरफ से संचालित योजनाओं की ब्रांडिंग की जाएगी इसके लिए नगर निकाय में इन्फोमेशन, एडुकेशन और कम्यूनिकेशन के तहट होडिंग, फ्लेक्स के माधियम से प्रचार प्रसार किया जाएगा ताकि आम लोगों को योजनाओं के बारे में पूरी जानकारी मिल सके आज बिहारी पैचान में हम बात करेंगे पंकर ज्जा की, पंकर ज्जा एक भारती है, अभीनेता और चित्रकार है जो मुंबई भारत में सित है उनकी फिल्मोग्राफी में ब्लैक फ्राइडे, गुलाल, शमेली, अनबर और मातरी भूमी शामिन है उन्होंने टेलेविजिन धारवाहिक काशी में भी अभीने किया है, हाला कि अपनी अभीने भूमिकाओं के लिए आधिक प्रसेद पेंटिंग जहा का पहला प्यार बन गई है पेंटिंग के लिए उनका पसंदीदा विशय प्रकृती है, लेकिन उन्होंने साक्षातकारों में उलेख किया है कि वे अध्यात्मबाद जैसे विश्यों के साथ प्रयोग करना चाहते हैं वो अपनी रचनाव के लिए तेल, एक्रिलिक, पेन और स्याही का मिश्रन पसंद करते हैं पेंटिंग में उनकी रूची, 1980 के दशक में शांती निकेतिन में रहने के दोरान विक्सित हुई एम्स दिगा और अरिराज फोरलेन का रास्ता हुआ साफ पटना से नेपाल सीमा तक जाने में अब और ज्यादा सुवधा होने वाली है मेली जानकारी के अनुसार बिहार में भारत माला पर योजना के तहट एम्स दिगा सोनपुर, मनिकपुर, साहिब गंच, अरिराज, फोरलेन, सड़क के निर्मान का रास्ता साफ हो गया है केंद्र सरकार ने इस तक निर्मान के लिए भूमी अधिकरहन संबंधिक कारवाई शुरू कर दी है इसको लेकर केंद्रे सड़क परिभान और राजमार्ग बंत्राले ने अधिसूचना भी जारी कर दी है इससे राजु के एकलौते टाइगर रिजर्व तक बहतर सड़क कनेक्टिविटी हो जाएगी और वहाँ अधिक संख्या में परेटक भी पहुँच पाएंगे टीका करन के मामले में बिहार का यह जुला बना अबवल बिहार में टीका करन अभियान को सरकार पूरी सतरकता के साथ करवा रही है हाला कि बीच-बीच में टीका करन की कमी को लेकर इस योजरा में थोड़ी रुकावट जरूर आई थी लेकिन एक बार फिर से इस मुहीम को जोर शोर से चुलाय जा रहा है इस इकरव में बिहार का पूर्णिया जुला टीका करन के मामले में अबल साबित हुआ स्वास्ते वभाग की तरफ से COVID-19 टीका करन कवरेज को लेकर सभी जिलो की सूची जारी की गई इस सूची में 38.31 पीज़ी कवरेज है जो अन्य जिलो में सबसे ज्यादा है इस ग्रूप में राजुब में 2 करोर 44 लाग खुराक का लक्ष रखा गया है इसके साथ ही जुला में 6,89,679 खुराक का लक्ष रखा गया है इसमें जुला ने 4,21,390 खुराक दे दिये हैं प्रथम खुराक 3,56,529 लोगों को दी जा चुकी और दूसरी खुराक 64,851 लोगों को दी जा चुकी है वही राजधानी पटना की बात करें तो यह 30 रे नंबर पर है आज से नालंदा नवादा शेखपुरा और जमूई के लिए ISBT से खुलेंगी बसे आज से नालंदा नवादा शेखपुरा और जमूई के लिए बसों का परिचालन पाठले पुत्र बस टर्मिनल बैरिया या ISBT से शुरू होने वाला है इसको लेकर तैयारी पहले से ही शुरू हो चुकी वही दियम डॉक्टर चंदर शेखर सिंग ने इस बावत अधिकारियों के साथ रविवार को ही भ्रवन कर लिया है और जरूरी दिशा निर्देश भी जारी कर दिये थे इस मौके पर उन्होंने द्वित्य चरन के तहट चार जिलों के लिए बस सेवा नियत तारीक को ही सुचार रूप से शुरू करने के लिए ट्रांसपोर्ट प्रतिनिध्यों के साथ ISBT में बैठक भी की जहाँ पर उन्होंने पार्किंग विवस्ता, काउंटर विवस्ता, सर्विस स्टेशन, फेरी सेवा, ट्राफिक विवस्ता, शौचाले, पेईजोग सहीत, यातरी सुवधाओं पर विचार विमर्श किया सुशान सिंग राजपूत की पहली बर्सी पर परिजनों ने प्रधान मंतरी मोदी से लगाई गोहार, बॉलेवोड अभिनेता सुशान सिंग राजपूत की पहली बर्सी कल मनाई गई, वहीं इस दौरान परिवार वालों ने भी प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी से इस माम आज भी उनके बेटें की संदेहास्पद मौत से परदा उठाने का इंतिजार है सुशांत सिंग राजपूत के चुचेरे भाई पन्ना सिंग ने इस जोरान अपना बयान जारी करते वे कहा कि जान नहीं गई है उंबर की साज़ुष के तहत उसकी जान ली गई है पूरे प्रकरन को सीवसाइड का रंग दिया गया है रंगी निलस्टरी के काले कारनामों को चिपाए गया लोजपा को लेकर पशुपती पारस ने दिया बयान सुमबार का दिन लोजपा पार्टी के लिए बेहदी भारी साबित हुआ है अचारक से पार्टी के अंदर उठी बगावत के कारण पार्टी में काफी उठापटक देखने को मिली राम बिलास पासवान के भाई और सांसक पश्यूपती पारस ने पत्रकारों के सामने आकर इसकी वज़े बताई है जिसके तेहत उन्होंने कहा कि कल का फैसला मजबूरी में दिया गया फैसला है तीनों भाईयों में अटूट प्रेम है दलित पिछ्रों की आवाज बनना और उनकी मदद करना दिवंगत नेता राम बिलास पासवान का सपना था इसलिए वो पार्टी में शामर थे लेकिन कुछ सामाजिक तत्वे के कारण पार्टी के नेता ही नाराज चल रहे थे चिराग हमारे भतीजे हैं और पार्टी के रास्ट्री अध्यक्ष भी हैं हमें उनसे कोई शिकायत शिक्वान नहीं है विहार में मौसम विभाग ने जारी किया ब्लू अलर्ट मौनसून का असर विहार के सभी जलों में अब देखने को मिल रहा है ये कारण है कि सभी जलों के लिए मौसम विभाग ने ब्लू अलर्ट जारी कर दिया है बीती शाम की बात करें तो राजधानी पटना में दोपहर से ही काले बादल देखने को मिले छे बजे से साथ बजे के बीज तेज बारिश भी हुई इन सभी को देखते वे मौसम विज्यानिकों ने पटना के साथ ही गया नवादा, नालंदा, समस्तेपुर, भागलपुर, सारन, गोपालगंच, वैशाली, पश्च्रिम, चमपारन, मुंबई, बांका, जहानबाद, अरवल, भोजपुर, सिवान, और पूर्वी, चमपारन, मुंगेर, बेगुसराय, खगड़िया और पुर्निया में तेज सरकारी नोकरी देने का अइलान किया है, इसको लेकर बिहार लोक सिवायोग की तरफ से साहता-अभीयनता की न्योकती के लिए प्रौकरियाश शुरू कर दी गई है, बीपिसी साहता-भीयनता-प्रतियोगिता परीक्षा में सफल उमिदवारों का चरण पूरा हो चुका है प्रथम चरण में साक्षातकार के लिए पहुंचे अभ्यर्थियों के लिए 25, 26 और 27 जून को इंटर्व्यू की तारिख तै की गई है इस वावत आयोग के सयुंगत सचिव ने परिक्षा नियंतरक अमरेंद्र कुमार से बाचीत के दौरान उन्हा ने बताये कि साक्षातकार में शामिल होने के लिए अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र जारी कर दिये गए हैं सभी को निर्धारित परफॉर्मा को भर कर साथ लाना होगा जिसके तहत जल संसाधन विभाग में 284 योजना एवं विकास विभाग में 270 ग्रामीन कारे विभाग में 250 पथ निर्मान विभाग में 236 पद निर्धारित के गए हैं इसे कम पर लगू जल संसाधन विभाग में बयान जारी क्या है इतना ही नहीं जोरान उन्हाने वीडियो कांफरेंसिंग के माध्यम से हर घर नलकाजल योजना की समिक्षा की और बचे हुए कारियों को तेजी से पूरा करने का अंदर देश दिया इस योजना को लेकर उन्हाने बताया कि पहले राजु में केवल दो प्रतिशुत लोगों के घर ही नलका जल पहुचता था लेकिन अब 95 प्रतिशुत से अधिक लोगों के घर इस योजना के तहर नल से शुद पेई जल उप्लाप्स कराये जा चुका है पदादिकारियों को निर्देश देते वे उन्हाने कहा कि लोगों को स्वच पेईजल की हमेशा आप उरती रहे इसके लिए उचित रख रखाव सुनेशुत क्या जाए हर हाद में मिंटेनिस ववस्ता बनाए रखे अपने पिता से मिलने पहुचे मनोज बाजपई ने फैमली के महत्व को लेकर कही एहम बात हाली में मनोज बाजपई की सीरीज दफैमली मैन दो OTT प्लाटफॉर्म पर रिलीज की गई है जो इसके बाद से ही लगातार उनकी चर्चा हो रही है वहीं इस बीच मनोज पहित गाओं के लोग भी मिल रहे हैं वहीं हाली में परिवार को लेकर मनोज बाजपई ने अपना बयान जारी के है जिसके थैत उन्होंने कहा कि मेरे पिता जी मेरे आदर्श है पिता जी की तब्यत खराब होने की सूच ना मिली तुरंट सब छोड़ चार कर घर आ गया फ पहित जाएगी इसके साथ ही रश्या से आई इस वाक्सीन को लगवाने के बाद आपको शुल्क देना होगा या अनुमती प्राप्तनी जी तीका करण केंदर पर उपलथ रहेगी इस वाक्सीन के लिए भी रजिस्ट्रेशन और स्लोट बुक कराने का तरीका वही होगा जो कोवी शील्ड और को वैक्सीन के लिए है जिसके परिणाम सरूप उमंग एप, आरोगे सेतु एप, कोविन आप, कोविन पोर्टल के स्पुतिनिक वैक्सीन के लिए स्लोट बुक हो सकेगा स्लोट बुकिंग बुधवार या उसके बाद से शुरू हो सकती है मिली जानकारी के नुसार इस वाक्सीन की कीमत 1000 के आसपास नरधारित के जाने की खबर सामने आई है पपुयादव को लेकर पटना है कोट ने जारी किया एक और नया वारंट 32 साल पुराने मामले में फसे जनाधिकार पार्टी के मुख्या पपुयादव की मुश्किले खत्म होने का नाम नहीं ले रही है पटना की रफतारी को लेकर ही लगातार रहाई की मांग की जा रही है क्योंकि फिल्हाल उनका एलाज DMCH में चल रहा है मैं पटना कोट की तरफ से जारी के गए आदेश के बाद कारे करताओं में एक बार फिर से निराश और आक्रोश देखने को मिल रहा है पार्टी के राश्रे महासाचिफ सहप्रवक्ता प्रेम चन्ने कहा है कि सरकार अब खुले तोर पर उनके माननीय निता के खिलाब साजिश्ट कर रही है अब लाइट शो के जरिये दिखाये जाएगा दस सिख गुरो का इतिहास बिहार के राज़ानी पटना में दस सिख गुरो के इतिहास को दिखाने के लिए बाइट शो की मदद ली जाएगी इस पर 13,38,20,000 की राश्री खडश होगी आपको बतादे पटना सिरी सिखों के लिए प्रमुक्तीर थे हैं यहां सिख पंथ का प्रसिदित तक थे श्री हरी मंदिर जी साहिब बेहत भव्य गुरुद्वारा है जहां दस्वे और आखरी गुरु गोविंद सिंग का जन्मुआ और बच्पन का काफी वक्त गुज़रा था बिहार में जारी सियासी हलचल के बीच राज़त सुप्रीमो लालु प्रसाद से मिलने बीते दुन अखिले श्यादफ पहुंचे जिसके बाद यूपी विधानसभाद चुनाफ को लेकर सरगर्मी देज हो गई है मही लालु यादफ से मुलाकात की जानकार ये खिले श्यादफ ने खुद अपने ट्वीटर अकाउंट से दी जिसके तहट उन्होंने फोटो को पोस्ट करते में लिखा कि दिली में माननी है लालु प्रसाद यादफ जी से मिलकर उनके स्वास्त लाभ की सकरात्मक प्रगती जानी हम सब की तरफ से उनको स्वास्त और सक्रिय जीवन की शुभकामना है आपको बता दे लालु प्रसाद यादफ का मुलायम सिंग यादफ के परिवार से व्यक्तिकत संबंध है और दोनों एक दूसरी के रुष्टिदार भी है कयास लगाया जा रहे हैं कि यह मुलाकात उतर प्रदेश में होने वाले मुधान समा चुनाव की मदनजर हो सकते हैं पपू यादफ की रहाई को लेकर जन अधिकार पार्टी ने चलाया हर स्ताक्षर अभियान जन अधिकार पार्टी लगातार पपु यादव की रहाई को लेकर मांग कर रही है कभी जल समाधी तो कभी सड़को पर उतर करके समर्थक लगातार पपु यादव को रहा करने की मांग करते देखे गए हैं इस इक्रम में बीते दिन जनाधिकार पार्टी के कारेकरताओं ने हरस्ताक्षर अभियान चलाया इस दौरान पटना के वैशाली गुलंबर पर हरस्ताक्षर अभियान चलाते वे रास्ट्रपती को पत्र लिखकर पपु यादर की रहाई की मांग की गई चुराग पासवान के चाचा पशुपती पारस निर्विरोध चुनेगे लोगसभा में संसधिये दल केनेता अभी दिन लोचपा में जारी उठापटक के बीच निर्विरोध चुराग पासवान के चाचा पशुपती पासवान को लोचपा संसधिये दल कानेता लोगसभा मे बना दिया गया है, इसका फैस्ला मीटिंग में लिया गया, आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे चुराक के चाचा पश्रूपती समेत 5 सांसदों ने पार्टी से बगावत कर दी थी, इस बावत पश्रूपती कुमार पारस ने अपना बयान जारी करते वे कहा कि हमारी प पांच सांजदू की इच्छा थी कि पार्टी का अस्तित्व खत्म हो रहा है, इसलिए पार्टी को बचाया जाए, मैंने पार्टी को तोड़ा नहीं बलकि पार्टी को बचाया है, जिसके बाद राजधानी पतना में लोजपा कार्याले का बोर्ड बदल दिया गया है, चुर लोगजन शक्ती पार्टी की तूट के साथ ही बिहार में राजधिक गहमा गहमी तेज हो गई, इसी बीच चिराग पासवान को लालुयादव की पार्टी राश्ट्रे जनता दल से ओफर मिल गया है, पतना की मनेर विधान सभा से राश्ट्रे जनता दल के विधायक भाई दिरेंदर ने बड़ा बयान दिया है लोचपा में टूट की खबरों की बीच, मनेर विधायक ने कहा कि अगर जमूई से सांसक चिराग पासवान चाहे तो उनका राजध में स्वागत है, राजध के वरिष्णेता ने कहा कि तिजस्वी आदवर चिराग पासवान मिलकर र आज की तारीक कई कारणों से हैं दर्जू, कलकता शोयर बाजार की शुरुवात 1908 में हुई, IBM की स्थापना 1914 में हुई, अखिल भारतिय कॉंगरस ने 1947 में नई दिली में भारत के विभाजन के लिए ब्रिटीश योदना स्विकार की बर्दवान विश्विद्याल 1960 को प पुराना सिल्क रूट खोलने का निर्डे लिया, भारतिय अध्योगपती लक्ष्मी मितल का जन्म 1950 में हुआ, दिक्षित हिंदू संप्रदाई राधास्वामी सत्संग के संस्थापक शृपदयाल साहब का निधन 1878 में आजी के दिन हुआ था, इर्फान पठान ने वर्ल्ट एस चांपियंशिप में दो खिलाडियों को लेकर जारी कि अपना बयान, वर्ल्ट एस चांपियंशिप के फाइनल में बस कुछे दिन बच गया है और इसकी तैयारी जोर शोर से जारी है, माई टीम इंडिया के पुर्फ खिलार इर्फान पठान ने हाली में अपना बयान जारी किया है, जिसके तहर्त उन्होंने कहा कि ओपनिंग बल्लेबाज, रोहित शर्मा और शुब्मन गिल को साथ हैंटन में बल्लेबाजी करते समय काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ एक अलग प्रारूप है, उन्होंने वा अस्ट्रेलिया में रेड बॉल प्रारूप में बहुत अच्छी शुरुबात की थी, आप इसे इतनी जल्दी नहीं भूल सकते हैं, आप बस प्रारूप के साथ जाओ अब आई ये जानते हैं सराफ़ बाजार और प्रेट्रोल डीजल के क्या थे भाव, अगर हम सराफ़ बाजार की बात करें तो सोने का भाव, 14 जून को 22 कैरट के लिए प्रतिय दस ग्राम, 47,760 रुपे था, वहीं 14 कैरट के लिए प्रतिय दस ग्राम, 48,760 रुपे था, इस बहुत है निवाद, आप मेसे जिन्यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है, उनके नाम है, अभे सिंग, आदर्श कुमार, दीपक कुमार, बंटी कुमार, विश्वास सिंग, चंदन कुमार, मिरतुन जयतिवारी, कुश्पांडे, प्रिंस कुमार, अस्लम राज, बवित दाने ना चाहिए, अपने जवाब में कॉमेंट करके ज़रूर बताएं, इसके साथ ही, आज चुके लिए बस इतना ही, बिहार की बड़ी खबरों से अबडेटे रहने के लिए, हमारी यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें, और बेल आइक कॉन दबार ना भूले, ध झाने बादे